सबसे पहले यह समझते हैं कि dilute और कॉन्सेंट्रेटेड का मतलब क्या होता है। इन टर्म्स के बारे में सबसे जरूरी बात यह है कि ये टर्म्स रिलेटिव हैं। यहां रिलेटिव का मतलब क्या है? यहां स्क्रीन पर दो बीकर्स हैं, एक लेफ्ट साइड पर है और एक राइट साइड पर है, और दोनों में कलरलेस सॉल्वेंट है 100 मिलीलीटर की मात्रा में। अब लेफ्ट वाले बीकर में हम रेड सॉल्यूट का 20 मिलीलीटर डालते हैं और राइट वाले में हम सेम रेड सॉल्यूट का 50 मिलीलीटर डालते हैं। इस केस में हम कहेंगे कि राइट साइड वाला सॉल्यूशन कॉन्सेंट्रेटेड और लेफ्ट साइड वाला सॉल्यूशन dilute है। यहां हम इन दोनों को एक दूसरे की तुलना में देख रहे हैं और आप देख सकते हैं कि dilute सॉल्यूशन के मुकाबले कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन थोड़ा ज्यादा रेड है, या कह सकते हैं कि ये स्ट्रॉन्गर है। एक और एग्जांपल लेते हैं। हम फिर से दो खाली बीकर लेते हैं जिसमें किसी सॉल्यूशन का 100 मिलीलीटर है। पहले बीकर में 20 मिलीलीटर सॉल्यूट और 80 मिलीलीटर सॉल्वेंट है और दूसरे बीकर में 25 मिलीलीटर सॉल्यूट और 75 मिलीलीटर सॉल्वेंट है। आपके हिसाब से कौन सा सॉल्यूशन ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है? <laughs> बिल्कुल सही, इसका आंसर दूसरा बीकर है, क्योंकि दूसरे बीकर में सॉल्यूट का प्रोपोर्शन ज्यादा है। अब आपको पता चल गया कि dilute और कॉन्सेंट्रेटेड का मतलब क्या है। आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि dilute और कॉन्सेंट्रेटेड एसिड्स और बेसिस क्या होते हैं। एसिड्स के केसेस में वाटर को सॉल्वेंट माना जाता है और पानी में मिलाए जाने वाले एसिड को सॉल्यूट माना जाता है। तो यहां हमारे पास एक बीकर है जिसमें पानी है और हम इसमें एसिड मिलाते हैं। जैसे जैसे बीकर में एसिड का अमाउंट बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे सॉल्यूशन और कंसंट्रेटेड होता जा रहा है। अब यहां एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आता है, जब हम एसिड और पानी को मिलाते हैं तो क्या हम एसिड को पानी में मिलाएं या पानी को एसिड में मिलाएं? इसका आंसर पता करने के लिए हमें पता होना चाहिए कि पानी में एसिड या बेस मिलाने का प्रोसेस बहुत ही एक्सोथर्मिक होता है, जिसका मतलब है कि इससे काफी हीट जनरेट होती है। अब अगर हम एसिड में पानी मिलाएं तो जनरेट होने वाली हीट से मिक्सचर बाहर आ सकता है और इससे कुछ जल सकता है, और ज्यादा हीटिंग की वजह से ग्लास कंटेनर भी टूट सकता है जिसमें सॉल्यूशन रखा है। अब आप सोच रहे होंगे कि पानी में एसिड मिलाने पर भी ऐसा ही होगा, है ना? ऐसा नहीं होगा। चलिए इसे समझते हैं। जब हम पानी में एसिड मिलाते हैं तो रिएक्शन तब भी एक्सोथर्मिक होता है, लेकिन पानी हीट एब्जॉर्ब कर लेता है और एसिड के विपरीत पानी हीट को एब्जॉर्ब कर लेता है, और इसीलिए एसिड में पानी मिलाने की जगह पानी में एसिड को मिलाना ज्यादा सही है।
लेकिन याद रखें, एसिड को धीरे धीरे ड्रॉप बाय ड्रॉप मिलाना चाहिए और हमें हमेशा सोल्यूशन को हिलाते रहना चाहिए, क्योंकि अगर हम एकदम से पानी में बहुत सारा एसिड डाल दें तो इतनी ज़्यादा हीट जनरेट होगी कि पानी भी इतनी हीट को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा।